आज हम बनाएंगे श्रीखंड। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और अक्सर हम इसे मार्केट से ख़रीद के खाते हैं। आज हम बनाएंगे घर पर, जो इसे बनाना बहुत ही आसान है और हम कोई भी मौसम पे इसे खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। श्रीखंड बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा लीटर दही लिया है। अब एक बर्तन लेंगे, बर्तन के ऊपर छन्नी रखना है, फिर एक सूती कपड़ा रखना है। तो मैंने यहाँ पे एक रुमाल रखी हूँ। रुमाल को फैला दे। फैलाने के बाद जो छन्नी है उसमें हमें दही को डालना है। श्रीखंड बनाने के लिए हमें चाहिए गाढ़ी वाली दही। अब हमेशा गाढ़ी वाली दही लें। दही डालने के बाद हमें इसे एक पोटली बनाना है। अगर आपको तुरंत बनाना है तो आप इसे टांग के रख सकते हो जब तक इसका पानी नीचे गिर ना जाए। अब इस दही को पूरा बर्तन के साथ हम फ्रिज में रखेंगे रात भर के लिए और इसका श्रीखंड सुबह बनाएंगे। अगर आपको फ्रिज में नहीं रखना है तो आप बाहर रखें, फिर पानी निकालने के बाद इसका श्रीखंड बनाना है। अगर हम रात भर फ्रिज में रखते हैं तो सुबह इसका श्रीखंड हम बना के तुरंत इसे खा सकते हैं, या फिर जब बनाना है तो एक दो घंटे के लिए अगर हम फ्रिज में रखते हैं तो तुरंत खा सकते हैं। फ्रिज में से निकालने के बाद दही कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो अभी हमें कपड़े में से दही को निकालना है। तो आप देख सकते हो कितने आसानी से इसका पानी जो है वो पूरा निकल गया है। तो बहुत ही गाढ़ा गाढ़ा दही है यहाँ पे। अब हमें इसका श्रीखंड बनाना है तो इसके लिए एक बर्तन में दही को निकाल लें। इसके बाद हमें डालना है शुगर। तो मैंने यहाँ पे पाउडर शुगर लिया है वन थर्ड कप। तो आधा डाल के इसे मिलाऊंगी, बाद में टेस्ट करके डालूंगी। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। फिर हमें डालना है वन पिंच सॉल्ट और यहाँ पे एक चुटकी इलायची पाउडर और फिर ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे जो आप पसंद करते हैं वो डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम और पिस्ता डाली हूँ। डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, एकदम ही स्मूथी बनाना है। अगर आपको मिलाने में प्रॉब्लम हो रही तो आप ड्राई फ्रूट्स डालने से पहले इसे मिक्सी में एक बार घुमा सकते हो, फिर ड्राई फ्रूट्स डालें। मैं इसे चम्मच के हेल्प से मिला लूँगी और हमें इसे एकदम ही स्मूथी सा बना लेना है। तो यहाँ पे मेरा जो श्रीखंड है वो बन चुके हैं। मैंने आधा लीटर दही में वन थर्ड कप पीसी हुई चीनी डाली हूँ। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट करें। और हाँ, दही फ्रिज में रखने से दही में बैड स्मेल और खट्टा दोनों ही नहीं होता है, इसीलिए मैं हमेशा श्रीखंड बनाने के लिए दही फ्रिज में रखती हूँ। अब हम इसके प्लेटिंग कर लेंगे।
एक कटोरी में श्रीखंड को निकाल लें। निकालने के बाद इसके ऊपर हमें ड्राई फ्रूट्स डाल के इसे गार्निशिंग करना है। तो मैंने यहाँ पे किशमिश और कुछ काजू, बादाम और पिस्ता डाल के इसे गार्निशिंग की हूँ। अब श्रीखंड खाने के लिए तैयार है, क्योंकि हमने दही को फ्रिज में रखी थी, इसीलिए श्रीखंड ठंडा भी है, इसे हमें फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। श्रीखंड खाने में बहुत ही टेस्टी बने हैं। आपको कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.